नमस्कार दोश्तो आज मैं बनाने जा रहे हूं बिहारी इस्टाईल आलू की भुजिया भुजिया के लिए मैंने 5 आलू लिये हैं आलू को कट करेंगे आलु हम 3 मागा करेंगे आलू मैंने कट कर लिया है, इसे हम छोटे-छोटे पीसों में कट करेंगे इसे लम्मे पीसों में कट करेंगे, सारे आलू हमने कट कर लिये है बावल में पानी लेंगे, अलू को कट किया है, उसे हम अच्छे से वाश करेंगे अब कडाई रखेंगे गैस पर, कडाई में दो चम्मच ओल डालेंगे, ओल हमारा गरम हो चुका है, एक चम्मच सरसोदाना डालेंगे एक लाल मिर्ची सूकी हुई, चार से पांच कट हुई हरी मिर्च, इसे भी हम अच्छे से वाईल में भूनेंगे देख सकते हैं, मिर्ची हमारी अच्छे से भून चुकी है, जो हमने आलू कट किये हुए है, उन्हें हम कडाई में डालेंगे सारे अलू हमने कडाई में डाल दिये हैं, तीन से चार मिनट तक अच्छे से चलाएंगे और ढकार रख देंगे लोग फिलेंपे पकाएंगे, इसे एक दो बार बीच में चलाते रहेंगे, जिससे हमारी मुझिया अच्छे से गल जाए अब हम पिसे हुए मसाले एड़ करेंगे, आदा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, स्वाद अनुशा नमक, मसालों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे मसाला हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है, इसे हम दो मिनट के लिए ढखकर और पकाएंगे, इससे हमारी यालू भुजया अच्छे से बन जाए, आप देख सकते हैं, आलू भुजया बन के तयार है, भुजया हमारी पक चुकी है, अब इसमें हम कट हुई और दन्या पत्ती मिलाएंगे धनिया पत्ति को में अच्छे से आलू के भुजिया में मिक्स करेंगे हुआ हुआ है अमारी अलू की भुजिया बन Ke तयार है इसे हम सर्व करेंगे एक कम समय में बनने वाली रेसिपी है बच्चों को बहुत ही स्वाधिस लगती है सब्जी अगर हमारी वीडियो पसंद आयो तो लाइक करें चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें थेंक यू